Hello students, welcome on my YouTube channel EDUCARE GS. और आज हम करेंगे top most important polity questions. तो सेशन को स्टार्ट करते हैं। Let's start. Question number first, सर्वप्रथम संविधान सभा की मांग किसने की थी? सर्वप्रथम संविधान सभा की मांग किसने की थी? इसके ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या बाल गंगाधर तिलक। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? सर्वप्रथम संविधान सभा की जो मांग की थी वो की थी बाल गंगाधर तिलक ने। इन्होंने 1895 में इसकी मांग की थी, जिसे स्व-, स्वराज विधेयक प्रारूप इन्होंने पेश किया था। स्वराज विधेयक नामक प्रारूप जो इन्होंने 1895 में पेश किया था। और महात्मा गांधी ने 1922 में संविधान सभा की मांग की थी और जवाहरलाल नेहरू ने 1934 में संविधान सभा की मांग की थी। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत में दोहरे शासन की शुरुआत किस एक्ट द्वारा हुई? भारत में दोहरे शासन की शुरुआत किस एक्ट द्वारा हुई? इसके ऑप्शन है Pitt's India act, Pitt's India act सत्रह सौ चौरासी, रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर या चार्टर एक्ट 1726। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर है भारत में दोहरे शासन की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के तहत। और जान लेते हैं रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में। रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा भारत मतलब कलकत्ता में, भारत में ही कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी और जिसके, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश थे। जो मुख्य न्यायाधीश थे उनका क्या नाम था? उनका नाम था sir Elijah, sir Elijah Impey, sir Elijah Impey. चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? इसके ऑप्शन है लॉर्ड कैनिंग, वारेन हेस्टिंग्स या लॉर्ड डलहौजी। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर है वारेन हेस्टिंग्स को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया था। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारतीय संविधान की अंतिम बैठक कब हुई? भारतीय संविधान की अंतिम बैठक कब हुई? इसके ऑप्शन है 11 दिसंबर 1947, 22 जनवरी 1950 या 24 जनवरी 1950। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर है भारतीय संविधान की अंतिम जो बैठक हुई थी वो हुई थी 24 जनवरी 1950 को। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किसके समय में परिवर्तन किया गया था? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किसके समय में परिवर्तन किया गया था? इसके ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, मोरारजी देसाई या इंदिरा गांधी। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर होगा इंदिरा गांधी के टाइम पर भारतीय संविधान की प्रस्तावना में परिवर्तन किया गया था और ये 1976 में किया गया था, बयालीसवें संशोधन में। और इसमें तीन शब्द जोड़े गए थे, अखंडता, समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में आता रहता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन किस भाग में है? संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन किस भाग में है? ऑप्शन है भाग दो, भाग तीन या भाग चार। तो किस भाग में है? संविधान में मौलिक अधिकारों का जो वर्णन है वो है भाग तीन में। और मौलिक अधिकारों का कॉन्सेप्ट किस संविधान, किस देश के संविधान से लिया गया था? तो वो लिया गया था अमेरिका देश के संविधान से लिया गया था। और ये मौलिक अधिकारों का जो वर्णन है किन आर्टिकल में है? वो है बारह से पैंतीस आर्टिकल्स में इनका वर्णन है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। संविधान शब्द की उत्पत्ति, संविधान शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ऑप्शन है ग्रीक, अंग्रेजी या लैटिन। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर है लैटिन भाषा। लैटिन भाषा से संविधान शब्द की उत्पत्ति हुई है। लैटिन भाषा के कॉन्स्टिट्यूरे, कॉन्स्टिट्यूरे शब्द से जो है इसकी उत्पत्ति हुई है। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत में राष्ट्रपति किसका अभिन्न अंग है? भारत में राष्ट्रपति किसका अभिन्न अंग है? तो इसके ऑप्शन है न्याय, न्यायपालिका, संसद या मंत्रिपरिषद। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर है भारत का जो राष्ट्रपति है वो संसद का अभिन्न अंग है। संसद जो है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, इन तीनों से मिलकर बनती है। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर या सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर है प्रांतीय संविधान समिति के जो अध्यक्ष हैं ये सरदार वल्लभ भाई पटेल थे और इन्हें लौह पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। और जवाहरलाल नेहरू जो थे वो संघ शक्ति संविधान समिति समिति के अध्यक्ष थे। जहाँ भी संघ वर्ड लगा होगा, संघ, ये एक ट्रिक भी बता देती हूँ कि संघ जहाँ भी शब्द होगा वहां पर जवाहरलाल नेहरू आप करेक्ट मतलब करके आइएगा, वो करेक्ट होगा हमेशा। भीमराव अंबेडकर जो थे वो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दस, किस समिति के अनुस-, की अनुशंसा पर संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया? किस समिति की अनुशंसा, अनुशंसा पर संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया? तो इसके ऑप्शन है संथानम समिति, स्वर्ण सिंह समिति या चलैया समिति। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर है स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया। और कब जोड़ा गया? ये जोड़ा गया था 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। और जान लेते हैं चलैया समिति, ये कर से रिलेटेड समिति है और संथानम जो समिति है वो शिक्षा से रिलेटेड समिति।